हलो और वल्कम टो बॉलिवुड वाला आई एम सोनुप दोस्तो धेर सारे रिक्वेस्स आ रहे थे इस फिल्म को लेकर जिसका नाम है A Quiet Place ये एक होलिवूड फिल्म है, 2018 में रिलीज हुआ फिल्म है ये और मुझे याद है मैंने थियटर में देखा थी इस फिल्म को और फिल्म का कॉनसेट तभी मुझे बहुत पसंद आया था दोस्तों इस फिल्म में मुझे दो चीजे बहुत पसंद आया था वो टाइम पर पहली बात तो इसका concept जैसे sound है ना कैसे sound को use न करते हुए जैसे कैसे silence, absolute sunnata या फिर quietness, quiet को use करके एक intense horror thriller तयार किया गया है डिरेक्टर जॉन के द्वारा जो इस फिल्म के lead actor के उसके लिए credit देना पड़ेगा इनको, superb लगा एक concept, superbly filmed and superbly executed and superbly written also और दूसरी बात तो यह फिल्म में ऐसा एक rare emotional father-daughter bond आपको देखने मिलेगा जो आपको अकसर horror films में दिखाई ने देगा, horror films में आपको दरावनी sequence ज्यादा करके दिखाई देगा लेकिन यह फिल्म में दरावनी sequences के अल father and the daughter hits that absolute climax or the octave, superb लगा मिरको वो भी, यह दूर चीज़े मुझे बेहत पसंदा इस फिल्म में, दोस्तों एक film है about family के बारे में, about family में Lee है, उनका wife Evelyn है, उनके बच्चे है, Regan, Marcus और Bo, यह लोग ऐसे एक दुनिया में रह रह रहे हैं, जहापर आप, अगर आप film देखोगे आज का lockdown परिस्तिती आपको याद आजाएगा, क्योंकि सिर्फ about family है, एक post-apocalyptic दुनिया जहापर और कोई, you know, human beings बचे नहीं है, कोई और निवासी है नहीं, लेकिन वहापर alien creatures है, जो देख नहीं सकते, जो blind है, but they have this acute sense of hearing, जहाँ कई पर भी एक छोटा सा human sound लोग सुनेगा उनको बता चलेगा कि वो human being है, कहाँ पर, क्या location पर है, और वहाँ पर पाँच कर वो human being को खा जाएगा, तो क्या about family ये monsters से बच कर safely रह सकते है, या फिर will they be able to kill the monsters, और will the monsters kill them, that is what the film is all about, फिल्म में जैसे मैंने कहा है, sound का कोई इस्तिमाल नहीं किया गया है, दोस्तों, वो concept एक unique concept है in itself, क्योंकि sound एक important और essential ingredient है, एक horror film का, जैसे sound या BGM का इस्तिमाल करके, jump scares create किया जाते है horror film में, इसमें बिल्कुल कोई sound को use नहीं किया, और silence है, ये जो फिल्म में आपको सुना आपको एंगेज करके रखेगा, और वो silence, tension भी create करेगा, एक thrill भी create करेगा, that is the magic of the film, how without any usage of sound, a horror film has been created, super लगा मेरको वो, और दूसरा वो emotional father-daughter bond के बारे में में आड़ी बात कर चुका, जो scene के बारे में में जिक्र कर रहू, वो scene में, the father through sign language tells his daughter that I love you, I've always loved you and I will always keep loving you, वो sequence आ बहुत emotional कर देगा, दोस्तों, in fact, इसमें दाद देना पड़ेगा, कास्टिंग के लिए भी क्योंकि, the girl who they have cast in the role of the elder daughter called Regan, वो एक deaf actor है in real life also, तो वो casting बहुत natural है, इसलिए acting बहुत natural और effortless लगता है, तो great casting, acting के जब बात करें, तो Lee, played by John, who is also the director of the film, और उनका जो real life wife, Emily Blunt, प्ले करती है, Evelyn, superb acting by both of them, और जो child actors है, फिल्म में सभी लोगों ने बेहत अच्छा काम किया, Emily के बारे में बात करते हुए, उनका एक scene यादा गया, जो child birth sequence है, उनका, यार वो आपको एक्दम जंजोड के रखते हैं, superbly filmed sequence और super acting, also दूसरा एक scene है, जिसमें नेल लगता है Emily के टो पर, यार, क्या sequence है वो, यार, जिस तरह जो फिल्म की और जो expression Emily में दिया है, काभीले तारिफ, सुपब लगा, दोस्तों, एक ही एक disappointment मुझे फिल्म में लगा, फिल्म का climax मुझे ओके ओके लगा, ज्यादा पता नहीं, उतना intense और tension से भरा हुआ नहीं लगा, इंटर्टेनिंग, काफी horror है, काफी suspense है, काफी tension है, काफी intense drama भी है, emotional bond है, और वो silence को जिस तरह जे इस्तिमाल किया गया, वो आपको काफी अच्छा लगा, देखो, जिसने भी देखा है, comment करो, बताओ मिरको आपको कैसे लगा, और जिस किसी ने भी नहीं देखा है, देखन के बाद बताना कि कैसे लगा, मैं इस फिल्म को दूँगा, 3.5 स्टर्स मेरी तरफ से, for the moment सुनप सेस, बाब बाई